तो मैंने यहाँ पर मेजरमेंट के लिए kurti ली है और 2.5 मीटर फैब्रिक लिया है, ये कॉटन का है। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को लंबाई में डबल फोल्ड करके रखा है। ये देखिए, अभी हमें इसे फोर फोल्ड करना है। तो इस तरह से उठा के हम इसे फोल्ड कर देंगे। हमें इसे पूरा फोल्ड नहीं करना है, हमें इसे हिप के अकॉर्डिंग ही फोल्ड करना है। तो सबसे पहले हम kurti लेंगे और kurti को हम एकदम सेंटर से फोल्ड कर देंगे। अच्छे से इसे फोल्ड करना है, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे। दोनों की किनारियों को अच्छे से मिला लेना है। और उसके बाद जहाँ से ये हमारा स्लिट आया है, वहाँ से हम हिप का मेजरमेंट लेंगे। तो यहाँ से ये हमारा टेन इंच है, तो हम टू इंच मार्जिन लेंगे, तो ट्वेल्व इंच का हम ये फोर फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने हिप के अकॉर्डिंग फोर फोल्ड किया है। अभी हम लेंथ का निशान लगाएंगे। तो kurti की लेंथ हम मेजर करेंगे। तो यहाँ पर शोल्डर से बॉटम तक की हम लेंथ मेजर कर लेंगे। तो ये हमारी लेंथ 42 इंच है, तो टू इंच हम मार्जिन लेंगे, तो 44 इंच हम लेंथ लेंगे। तो इस तरह से हमें 44 इंच पर मार्क करना है और उसके बाद नीचे से एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर लेंगे और साइड से भी एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने kurti के लिए कपड़ा निकाल लिया है। अभी हम इस पे मार्किंग करेंगे। सबसे पहले हम शोल्डर लेंगे, तो हमें kurti का शोल्डर मेजर कर लेना है। तो जहाँ से हमने स्लीव्स को अटैच किया है वहाँ से इंची टेप को रखना है और दूसरे स्लीव तक हम इसे लेके जाएंगे और यहाँ पर शोल्डर मेजर करेंगे। तो ये हमारा शोल्डर आया है ट्वेल्व इंच, तो हाफ हाफ इंच हमारा यहाँ पे स्लीव में दब गया है। तो शोल्डर है हमारा थर्टीन इंच, तो थर्टीन का हाफ लेना है यहाँ पर, तो साढ़े छः इंच हम शोल्डर लेंगे, सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अभी जितना हम शोल्डर लेते हैं आर्मोल भी हम उतना ही लेते हैं, तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जॉइन करते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी हमें कमर लेंथ का निशान लगाना है। तो कमर की लेंथ हम 14 से 15 इंच लेते हैं, तो हेवी साइज़ के लिए 15 इंच लेना है। तो यहाँ पर मेरा मीडियम साइज़ है, तो मैं यहाँ पर 14.5 इंच कमर की लेंथ लूँगी। तो यहाँ पर 14.5 इंच पर मार्क कर लेना है। उसके बाद हमें हिप की लेंथ लेनी है, तो शोल्डर से जहाँ से हमारा स्लिट है वहाँ तक की हम लेंथ मेजर करेंगे।
तो यहाँ से हमारी लेंथ आ रही है 19.5 इंच प्लस हाफ़ इंच का हम मार्जिन लेंगे क्योंकि हाफ़ इंच हमारा शोल्डर में जाएगा। तो इसके लिए हम हिप की लेंथ लेंगे 20 इंच। तो इस तरह से यहाँ पर ऊपर से 20 इंच पर मार्क कर लेना है। अभी हमें चेस्ट का साइज़ लेना है। तो यहाँ पर देखिए जहाँ आर्मोल है वहाँ पर हमें अच्छे से कपड़े को खींचते हुए रखना है। तो यहाँ से हम मेजर करेंगे एक आर्मोल से दूसरे आर्मोल तक। तो ये हमारा आ रहा है सेवनटीन इंच। तो यहाँ पर सेवनटीन का डबल करना है क्योंकि ये हमारा फ्रंट और बैक दो पार्ट्स है तो सेवनटीन का डबल आता है थर्टी फोर इंच। तो यहाँ पर हमें thirty four divided by four करना है। तो थर्टी फोर को फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है eight point five inch plus half inch की लूजिंग देंगे तो नाइन इंच हमारा चेस्ट का साइज़ आ गया यहाँ पर। अभी हम कमर का साइज़ लेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर हम जहाँ पर हमारी कमर की गोलाई है वहाँ से हम मेजर करेंगे। तो ये है हमारा 15 इंच, तो 15 का डबल करना है 30 इंच। तो हमारा कमर का साइज़ है 30 इंच। तो यहाँ पर हम 30 को 4 से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है साढ़े सात इंच प्लस हाफ इंच की लूजिंग देंगे तो आठ इंच हम कमर का साइज़ लेंगे। अभी हमें हिप का साइज़ लेना है। तो इस तरह से जहाँ पर हमारा स्लिट आया है वहाँ से हमें हिप का साइज़ लेना है। तो यहाँ से हम मेजर करेंगे। तो ये है हमारा यहाँ पर 19 इंच। तो 19 का डबल करना है तो वो आ जाता है 38 इंच। तो हमारा हिप साइज़ है यहाँ पर 38 इंच। तो 38 को हम 4 से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाएगा 9.5 इंच प्लस हाफ इंच की लूजिंग देंगे। तो यहाँ पर हिप साइज़ आ गया हमारा 10 इंच। 4 से डिवाइड हम इसके लिए कर रहे हैं क्योंकि हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखा है। तो ये हो गया हमारा हिप साइज़। अभी इन तीनों पॉइंट्स को हमें जोड़ देना है और उसके बाद यहाँ से हम स्ट्रेट ही रखेंगे क्योंकि ये हमारी स्ट्रेट कट kurti है, तो इसके लिए हम इसे नीचे स्ट्रेट ही रखेंगे बॉटम तक। अभी साइड में हमें मार्जिन लेना है तो आप डेढ़ से दो इंच का मार्जिन रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दो इंच का मार्जिन रख रही हूँ।
यहाँ से स्ट्रेट ही रहेगा हमारा। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है सवा तीन इंच पर और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है। अब यहीं से हाफ इंच अंदर की तरफ हम एक मार्क कर लेंगे और यहाँ से हम फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो इसके लिए हम kurti को लेंगे और यहाँ पर हम नेक विड्थ देखेंगे। तो यहाँ पर इसकी नेक विड्थ है सिक्स इंच, तो सिक्स का हाफ लेना है हमें थ्री इंच। तो यहाँ पर हम नेक विड्थ लेंगे थ्री इंच। अभी हम नेक डीप लेंगे तो नेक डीप है यहाँ पर सिक्स इंच। ये देखिए सिक्स इंच है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम मार्जिन नहीं लेंगे क्योंकि हाफ इंच हमारा शोल्डर में गया है, तो हाफ इंच हमारा यहाँ पर नीचे से भी सिलाई में लगा है, तो इसके लिए हम सिक्स इंच ही लेंगे नेक डीप। तो यहाँ पर भी हम नेक विड्थ का निशान लगाएंगे थ्री इंच और इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप दे देंगे हम फ्रंट नेक के लिए। अभी हम बैक का नेक डीप मेजर करेंगे तो बैक नेक है थ्री इंच, तो यहाँ पर भी हम थ्री इंच लेंगे और राउंड शेप दे देंगे। तो इस तरह से हमने मार्किंग कर ली है। अभी देखिए यहाँ पर आपको सिंपल राउंड नेक बनाना है तो आपको यहाँ पर इस तरह से नेक की Cutting करनी है। अगर आपको पैटर्न बनाना है तो यहाँ पर आपको पहले ही नेक की Cutting नहीं करनी है। तो यहाँ पर मैं पैटर्न बनाऊंगी तो इसके लिए मैं नेक की Cutting बाद में करूँगी। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें बैक आर्मोल से Cutting करनी है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर बैक आर्मोल से Cutting कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और बैक पार्ट को साइड में रख देंगे और फ्रंट पार्ट को हम फिर से फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद हम फ्रंट आर्मोल की Cutting कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने फ्रंट आर्मोल की Cutting कर ली है। तो इस तरह से ये हमने फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स की Cutting कर ली है। अभी हम स्लीव्स की Cutting करेंगे तो फैब्रिक को हमें इस तरह से फोर फोल्ड में रखना है। ये देखिए ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है।
और सबसे पहले हमें लेंथ मेजर करनी है स्लीव्स की। तो जहाँ से हमने स्लीव्स को अटैच किया है वहाँ से हम लेंथ देखेंगे। तो ये लेंथ है यहाँ पर 16 इंच प्लस डेढ़ इंच हम मार्जिन लेंगे तो 17.5 इंच हम लेंथ लेंगे इस तरह से। अभी हम स्लीव्स की ब्रॉडनेस लेंगे। तो जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है। तो मैंने आर्म होल 6.5 इंच लिया था, तो तीन इंच ऐड करेंगे तो 9.5 इंच आता है। तो यहाँ पर स्लीव की ब्रॉडनेस मैं ले रही हूँ 9.5 इंच। अभी यहाँ पर ओपन साइड से थ्री इंच डाउन मार्क करना है और यहाँ से हमें स्लीव्स का शेप देना है। अभी हमें स्लीव का बॉटम भी मेजर कर लेना है। तो यहाँ पर स्लीव का बॉटम हमें मेजर करना है। तो ये है हमारा फाइव इंच स्लीव का बॉटम। तो डेढ़ इंच मार्जिन लेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव इंच हम स्लीव का बॉटम लेंगे। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की Cutting कर लेंगे। तो हमने स्लीव की Cutting कर ली है, अभी हमें इसे ओपन कर लेना है। और यहाँ पर देखिए, या तो दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। तो मेरी यहाँ पे दोनों की उल्टी साइड अंदर की तरफ है। उसके बाद ही आपको फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है और इसकी Cutting कर लेनी है। तो इस तरह से हमने फ्रंट का आर्म होल कट कर लिया है। तो ये हमारे दो साइड के दो स्लीव्स हैं।